हेलो एवरिवन, वेलकम तो माई चैनल, CCK with Pooja, CCC Free Course Series तो आज की क्लास में हम Hyperlink नाम की Option को समझने वाले हैं Hyperlink Option होता क्या है और Libre Office Writer Program पर इसका इस्तमान हम किस तरीके से करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास Libre Office Writer Program पर आते हैं सबसे पहले Hyperlink Option जो है इसका Libre Office Writer पर क्या काम होता है मैं यहाँ पर इस फाइल पर हूँ और मैं यह चाहती हूँ कि मैंने जिस फाइल को जिस लोकेशन पर सेप कर रखा है मैं चाहती हूँ उस लोकेशन की फाइल जो है वो इस वाले प्रोग्राम के फाइल से अटेच हो जाए तो इसके लिए आप Hyperlink नाम की Option का इस्तमाल करते है अब Hyperlink नाम का जो Option होता है वो आपको Insert menu के अंदर यहाँ पर आपको Hyperlink नाम से दिखाई देगा जिसकी Shortcut की है Ctrl प्रस के जब आप Hyperlink Option पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का Dialog Box ओपन होता है जहानक आप यहाँ पर Hyperlink जो है वो आपको चार Options में दिखाई देता है जैसे Internet, Mail, Document और New Document अगर Internet Option की बात करते हैं तो Internet Option में यहाँ पर आपको मिलता है Web और FTP अब Internet Option का जब कोई वेबसाइट सर्च करते हैं तो आपने देखा होगा कि जब हम उस वेबसाइट पर address टाइप करके हम उस वेबसाइट पर जाते हैं जैसे सपोज मैं मुझे यहाँ पर Libre Office की वेबसाइट तक जाना है तो मैंने जैसे ही यहाँ पर Libre Office पर क्लिक किया डाउनलोड Libre Office पर मैं यहाँ पर आटमेटिक Libre Office की जो है एक वेबसाइट पर आजाओंगी मैं यहाँ पर Libre Office की ओफिशल वेबसाइट पर आजाओंगी और आपको यहाँ पर दिखेगा कि इस पेज में जगे जगे पर अलग-अलग तरह की लिंक लगे हुए है यानि की जब मैं यहाँ पर यह Libre Office इसके सेकेंड पेज पर ले जाएगा तो हाइपर लिंक का मतलब यह है कि फाइल जो है वो किसी भी पेज से तरीके से कनेक्टेड हैं जुड़ी हुई है जिस पर क्लिक करते ही जो लिंक होता है वो एक्टिव हो जाता है और अम उस लोकेशन पर पहुँच जाते हैं अब यहाँ पर इंटरनेट आप्शन का इस्तमाल है जैसे मैं यह चाहती हूँ मैं जब इस फाइल पर काम कर रहे हूँ तो यहाँ पर मैं गूगल का होम पेज जो है मैं यहाँ पर उसका एड्रेस टाइप कर दूँगी और मैं उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करूँगी यह मुझे गूगल के होम पेज तक पहुंचा देगा तो यहाँ पर आपको वेब सेलेक करना है उसके बाद यूरल में यहाँ पर एड्रेस डालना है तो मैं यहाँ पर गूगल के होम पेज का जो है वो यहाँ पर एड्रेस टाइप कर देरी हूँ अब इसके बाद आपको यहाँ पर apply करना है अगर आप apply करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है वो address दिखाई देखा http www.google.com अगर रोक के कर दोगे तो यहाँ पर यह address आपको दिखेगा अब यह address है यह काम कैसे करेगा link तो यहाँ पर आगया लेकिन यह address तब काम करेगा जैसे आपको दिख रहा है आप यह http colon double slash www.google.com और slash जो लिखा हुआ है यह blue color में highlight हो रहा है उसके निचे अंडराइन आ रही है जा रखेगा जितने भी hyperlink होते हैं वो blue color से ही highlight होते हैं आप यहाँ पर जब आप इस text के position में करज़र रखते हैं तो आपको यह address दिखाई देगा तो यहाँ पर आपको एक message दिखाई देगा control plus click to open hyperlink यह कह रहा है कि अगर आप इस link तक जाना चाहरे हैं open करना चाहरे हैं तो आपको keyboard से control button और mouse का left button प्रेस करना पड़ेगा तो यहाँ से हम keyboard से जैसे ही यहाँ पर करज़र रखकर control button प्रेस करते हैं आप देखते हैं वही hand बनके आ रहा है जो आपको मैंने LibreOffice की website की पर यहाँ पर दिखाया था तो अगर मैं यहाँ से control के साथ अपना mouse का left button प्रेस करती हूँ तो यहाँ पर आटमतिक आप देखते हैं कि मैं यहाँ पर Google के browser पर आ गई और Google का तो यहाँ पर आप देखते हैं कि मैं ब्राउजर पर आ गई और यहाँ पर Google की home page पर आगी क्योंकि मैंने वहाँ पर Google का home page का जो है वो address दिया था तो basically जो आपका hyperlink internet होता है वो direct इंटरनेट पर किसी वेबसाइट पर आपको पहुचाने के लिए आप यहां लिंक दे सकते हैं second option है वो है mail है mail से related है जैसे आप यहां अगर किसी को mail भेज रहे हैं तो यहां पर राइसे पैंट है subject है आप direct यहीं से किसी को mail भी कर सकते हैं उसके बाद document है document का इस्तमालम तब करते हैं जब हमें पहले से बनी हुई file को link करना है जैसे अगर मैं document पर click करूँ तो यहां पर आपको option मिलेगा path path के सामने ये folder दिखा रहा है आपको open file आपको इस पर click करना है उसके बाद आपको computer की location के according information दिखारूंग किसी भी file को यहां पर open करना है किसी भी この video address लेना है जैसे मैं यहां पर इस file करके मैं इसको open कर ले रही हूँ रही हूँ जिस file का link मैं यहां चाहती हूँ और आप जब file को select करके यहां पर apply करने जारे हूं जब मैं apply तो मैं जैसे ही यहां पर apply करूंगी, आपको यहां पर जो file मैंने ली हुई है, उस file का आपको यहां पर address दिखाई देगा, अब यहां पर मैं ok करके इसको बंग कर ले रही हूँ, अब मैं इस file को भी open करना चाहरी हूँ, जहां रखी गई इसकी पूरी location दिखा रहा है, यह file कहां पर save है, अब मैं जैसे ही control के साथ यहां पर click करूंगी, यह file जिस भी program में, जैसे यहां पर doc में बनी है, Microsoft Word में तो यहां पर यह file जो है, इसको मैं open, ok कर लूँगी, तो यह file जो है particular उस location पर जाकर open हो जाएगी, जहां पर यह file जो है, बनी हुई है, जिस program पर उसके बाद बार ही आती है new document की, new document का मतलब यह है, कि अगर आप कोई नया document बनाना चाह रहे हैं, उसका link देना चाह रहे हैं, जैसे, यहां पर जब हम new document पर click करेंगे, तो यह सबसे पहले आप से पूछेगा, options के थुरू, यहां पर लिखके आ रहा है, file type, आप किस तरह की file create करने वाले हैं, text document, यानि की writer पर कोई file बनाने वाले हैं, spreadsheet या फिर calc से कोई file बना रहे हैं, presentation, impress से कोई file create कर रहे हैं, drawing है, formula, बहुत सारे दिये गए हैं, अब मैं यहां पर text document, यानि की writer की file जो है, वो new open करना चाहरी हूँ, बढ़ उसमें इसका link चाहरी हूँ, उसके बाद यहां पर आपको file का नाम देना है, जैसे, मैंने यहां पर दे दिया, hyperlink attachment file, ठीक, यह मैंने इसको नाम दे दिया, एक link दिख रहा है, see users, उसका पूरा address आ रहा है, hyperlink attachment के नाम का, जब भी मैं इस file के address पर जाकर control के साथ क्लिक करूँगी, तो यह उस जगे पर automatic जाके open हो जाएगी, तो basically यह इस तरीके से आप hyperlink option के जरीए कोई नई file भी यहां पर link कर सकते हैं, नई बना भी सकते हैं, तो basically यह hyperlink option का काम है, और अगर आपको लगता है कि हमें hyperlink लगाना है, बट जैसे यह इस तरीके से पूरा address आ रहा है, यह मैं नहीं चाहती हूँ, तो यहां पर आप अपने अनुसार कोई text भी लिख सकते हैं, जैसे मैं यह चाहती हूँ, कि यह जो text है what is library office, इस text पर हमें एक नई file का link लगा सके हो, जब इस पर click करेंगे, तो फाइल open हो जाएगी, तो आपको बस इतना करना है कि इस text को select करना है, उसके बाद insert के अंदर जाकर, hyperlink option पर जाकर, click करना है, उसके बाद यहां से, अगर मैं new document पर click करूँ या फिर मान लेजे, मैं internet select करती हूँ, यहां से मैं यह चाहती हूँ कि मैं यहां पर again, google के home page का address दे दूँ, और जब भी मैं what is library office, लिखे हूँ topic पर click करूँगी और यह मुझे google के home page तक पहुँचा देगा, इसको हम apply, ok करके देखते हैं, देखें यहां पर यह text आपको hyperlink की तरह दिखाई दे रहा होगा, blue color में, क्योंकि यह link हो गया है, बड़ आप इसमें difference समझ सकते हैं, पहले मुझे पूरा address दिखाई दे रहा था, बड़ मुझे address नहीं दिख रहा है, और अगर मैं हाँ पर control के साथ click करूँ तो यह वही काम करेगा, आपको google की home page तक पहुचानेगा, तो ध्यान रखेगा, इस तरीके से आप अलग-अलग तरीके से अपने document पर hyperlink option को जो है, वो लगा सकते हैं, तो यह था आपका hyperlink option जिसके बारे में आपने जाना कि hyperlink options आप document पर किस तरीके से इस्तमाल करते हैं, और hyperlink option के जरीए, आप किसी भी तरह के web page को, या document में बनी हुई file को आप आसानी से अपनी file पर जो है, आसानी से आप link कर सकते हो तो आज की class में आपने hyperlink option को जाना hyperlink option होता क्या है उमीद है कि आपको आज की class समझ में आई होगी next class में इसी तरीके से हम कौछ और options के बारे में बात करेंगे मिलते हैं next class में